वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि सभी वीडियोस आप तक पहुंचती रहे।
Hello friends, welcome to my channel. My name is Ashish Giri and today I will be discuss about hard and soft acid base. And after looking this video you will be able to define hard acid, soft acid, hard base, soft base and classification of H A, H B, S A, S B. Like hard acid, hard base, soft acid and soft base. H A S A principle and application of and limitations. मतलब कि आप इस हार्ड एसिड और हार्ड बेस की एक थ्योरी दी गई है जिसे जिसके अंतर्गत उसके प्रिंसिपल को, उसके एप्लीकेशंस को, उसके लिमिटेशंस को हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। हार्ड एसिड और सॉफ्ट एसिड के बारे में, हार्ड एसिड या सॉफ्ट बेस के को समझने के लिए आपको इससे पहले एसिड बेस कॉन्सेप्ट को पढ़ना होगा। एसिड बेस कॉन्सेप्ट में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप सभी को पता है लुईस कॉन्सेप्ट है। तो लुईस कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अगर आपका नहीं क्लियर है तो वीडियो में नीचे मैंने इससे पहले मैंने लुईस कॉन्सेप्ट के बारे में वीडियो बना चुका हूं, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं hard and soft acid base के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों hard and soft acid base को पढ़ाने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप सबसे सबसे पहले आप ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट को पढ़ लीजिए। देखिए, according to Bronsted Lowry concept an acid is a substance which can donate proton H plus and base is a substance which can accept proton H plus. तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो एसिड है वो H plus को डोनेट करेगा और बेस जो है H plus को एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। और सेकंड कॉन्सेप्ट है Lewis concept of acid and base. इस इसके अकॉर्डिंग क्या है, देखिए, according to Lewis concept an acid is a substance which can accept pair of electron while base is a substance which can donate pair of electron, right. Thus an acid is electron pair acceptor while base is an electron pair donor. इसके अकॉर्डिंग क्या हुआ, देखिए, एसिड एक ऐसा सब्सटेंस है जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा और बेस एक ऐसा सब्सटेंस है जो इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करेगा। तो इन इन दोनों कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से पढ़ लें। उसके बाद अगर आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो बहुत आसान हो जाएगा आपको hard soft acid base theory को समझना। तो चलिए मैं आपको एक बार फिर से बोर्ड
तो फ्रेंड्स आ जाओ बोर्ड पर। यहाँ पर मैंने आपको समझाने का पूरा प्रोसेस लिख दिया है hard and soft acid acid base को। देखिए लुईस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग क्या था दोस्तों, लुईस कॉन्सेप्ट अकॉर्डिंग ये था कि एसिड एक ऐसा सब्सटेंस है जो इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करेगा, ठीक, और बेस एक ऐसा सब्सटेंस है जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा। और सबसे कॉस्टली थ्योरी, जो इंपॉर्टेंट थ्योरी थी, वो लुईस कॉन्सेप्ट थी। तो पियर्सन ने देखा पियर्सन ने नाइनटीन सिक्सटी थ्री में Lewis acid and Lewis base को तीन भागों में डिवाइड कर दिया। ठीक, पॉजिटिवली चार्जेड आयन मतलब ऐसे ऐसे एटम जिनके ऐसे एटम या आयन जिन पर पॉजिटिव चार्ज था, ऐसे आयंस जिन पर पॉजिटिव चार्ज था उन्हें दो भागों में डिवाइड कर दिया। देखिए अगर पॉजिटिव चार्ज होगा तो इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, इलेक्ट्रॉन की अगर कमी होगी तो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, और जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा वो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन को जो एक्सेप्ट करेगा वो एसिड होगा। ठीक भाई, लुईस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग यही तो था कि जो एक्सेप्ट करेगा वो एसिड होगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये एक्सेप्ट करेगा, तो एक्सेप्ट करने के आधार पर यहाँ पर पॉजिटिवली चार्जेड आयन के आधार पर दो भागों में डिवाइड कर दिया कि एक हार्ड एसिड एक soft एसिड, मतलब इन्होंने फर्दर डिवाइड कर दिया hard acid and soft acid. और ठीक उसी प्रकार नेगेटिवली चार्जेड आयन को लुईस ने देखा कि देखिए लुईस कॉन्सेप्ट के सेकंड सेकंड कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग क्या था लुईस के, कि जो बेस है वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, और डोनेट कौन करेगा, जिसके पास इलेक्ट्रॉन होगा वही तो डोनेट करेगा। तो नेगेटिवली चार्जेड आयन है, मतलब उसके पास नेगेटिव चार्ज है, मतलब इलेक्ट्रॉन उसके पास फुल है, तो वो डोनेट करेगा, और जो डोनेट करेगा वो बेस होगा। तो बेस को भी दो भागों में डिवाइड कर दिया। देखिए हाइड्रो यहाँ पर hard base and soft base, इन दोनों को इस प्रकार से डिवाइड कर दिया। इसके बारे में हम अभी और भी विस्तार से अध्ययन करेंगे। देखिए और उसके बाद बॉर्डर लाइन किसे कहा उन्होंने, जिनमें इन दोनों के कैरेक्टर पाए जाए, जो भैया एक तरह से आप समझ लो कि वो पॉजिटिव चार्जेड आयन, मतलब कि वक्त आने पर वो पॉजिटिव का भी <laughs> मतलब कि यहाँ पर पॉजिटिव, जैसे देखिए यहाँ पर पॉजिटिव चार्जेड आयन लिखा हुआ है और यहाँ पर नेगेटिवली चार्जेड आयन लिखा हुआ है, तो इन दोनों की प्रॉपर्टी शो करने के लिए इन दोनों की प्रॉपर्टी शो कर सकता है बॉर्डर लाइन वाला। मतलब इन्होंने जो तीसरा जो क्लासिफिकेशन किया है इसमें जो बॉर्डर लाइन लिखा हुआ है ये पॉजिटिव करेक्टर भी गुण करता है और नेगेटिव, मतलब एसिड और बेस दोनों की तरह करेक्टर शो कर सकता है। तो चलिए सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा पॉजिटिवली चार्जेड आयन या hard acid and soft base के बारे में। तो फ्रेंड्स लुईस एसिड के अकॉर्डिंग क्या था, लुईस एसिड के अकॉर्डिंग ये था कि जो इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करेगा वो लुईस एसिड कहलाएगा, और पॉजिटिव आयन या न्यूट्रल मॉलिक्यूल, ऐसे पॉजिटिव आयन या न्यूट्रल मॉलिक्यूल जो जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे वो लुईस एसिड कहलाएंगे। तो पियर्स ने उन्हें, जो पियर्सन नाम का जो साइंटिस्ट था, उन्होंने दो भागों में डिवाइड कर दिया, hard acid and soft acid. इनके अकॉर्डिंग पॉजिटिव जो पॉजिटिव आयन, ऐसे आयन जो पॉजिटिव और न्यूट्रल दोनों होते हैं, उन्हें दो भागों में डिवाइड कर दिया। देखिए हार्ड एसिड में वो कहलाएंगे जिसमें स्मॉल साइज, जिसका एक तो ऐसे ऐसे आयन जिनका स्मॉल साइज हो, ठीक है। उसके बाद high positive oxidation state, high positive oxidation state, और थर्ड हाई पोलराइजिंग पावर होना चाहिए, और फोर्थ लो पोलराइजेबिलिटी।
मतलब कि हार्ड एसिड का कार्य वही करेंगे जिनकी एक तो स्मॉल साइज होना चाहिए, जो एटम का जो साइज है या आयन का जो साइज है वो छोटा होना चाहिए, ठीक। और उसके बाद हाई पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट, उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो हाई पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक। उसके बाद हाई पोलराइजिंग पावर होनी चाहिए। और यहाँ पर सॉफ्ट एसिड का कार्य कौन करेगा? सॉफ्ट एसिड का कार्य कार्य में सब एक तो आयन का जो जो आयन है उसका बिग साइज, उसका जो साइज है वो बड़ा होना चाहिए, और low positive oxidation state, low यहाँ पर लो, यहाँ हाई की जगह लो होनी चाहिए, इसका opposite low positive oxidation state and low polarizing power and high polarizability. Low polarizability इसमें क्या होता है, देखिए लो पोलराइजेबिलिटी में इसके जो बाह्यतम आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन और ऑर्बिटल जो है सरलतापूर्वक मतलब आसानी से ध्रुवित नहीं होते, और इसमें आसानी से ध्रुवित हो जाते हैं। तो इसमें जो पॉजिटिव आयन है दो, उन्हें पॉजिटिव आयन को ही यहाँ पर डिवाइड किया गया है। यहाँ पर आप इसे बेस ना समझे, यहाँ पर ये दोनों एसिड ही हैं, बस बस इन्हें दो भागों में डिवाइड किया गया है कि कौन से हार्ड एसिड है और कौन से सॉफ्ट एसिड हैं। इनके एग्जाम्पल आपको दिखाते हैं, एक minute. Hard acid and soft acid के एग्जाम्पल आपको अभी लिख करके दिखाते हैं। बोर्ड बिल्कुल क्लियर आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एग्जांपल लिख दिया है, hard acid, border line acid and soft acid, मतलब एसिड को दो तीन भागों में यहाँ पर दोबारा डिवाइड कर दिया गया है, जिसका एग्जांपल मैंने लिख दिया था, ठीक है। अब यहाँ पर आप एग्जांपल को देखकर समझ सकते हैं। हार्ड एसिड आपको अभी अभी बताया था मैंने कि हार्ड एसिड के करेक्टर्स क्या होंगे। एक तो उसका स्मॉल साइज होना चाहिए, स्मॉल साइज आपको पता है एच प्लस इसका स्मॉल साइज होता है। साइज कैसे पता चलता है यार कि इनका साइज स्मॉल है, तो इसे आप पता करने के लिए देखिए दोस्तों, लिथियम है, लिथियम एक एग्जांपल देकर आपको समझा रहा हूं कि लिथियम, यहाँ पर लिथियम में प्लस चार्ज लिखा गया, लिथियम का परमाणु क्रमांक क्या है, एटॉमिक नंबर थ्री होता है, ठीक। अगर आप उसमें से पॉजिटिव चार्ज कब आता है, जब आप एक इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देते हो एटम में से, तो अगर आप एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर दोगे तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर आ जाएगा, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज मतलब न्यूक्लियस उन दो जो बचे हुए दो इलेक्ट्रॉन है उन्हें अपनी तेजी से अट्रैक्शन फोर्स के साथ उसे अपनी तरफ खींचेगा, तो यहाँ पर एटम का जो साइज है वो घट जाएगा। तो एटम का साइज जब घटेगा तो साइज घटने में यहाँ पर एटम का साइज भी छोटा हो जाएगा, तो छोटा हो जाएगा तो वो हार्ड एसिड का कार्य करेगा। और यहाँ पर सॉफ्ट एसिड जो ऐसे ऐसे हैं जो बिगेस्ट, मतलब कि जिनका साइज जो है बड़ा है, यहाँ पर देखिए इनका साइज बड़ा है इसलिए सॉफ्ट एसिड का कार्य कर रहे हैं। ये बॉर्डर बॉर्डर लाइन एसिड क्या है, बॉर्डर लाइन एसिड वे है जो इन दोनों के मध्यवर्ती होते हैं। जैसे अभी मैं कहूँ यहाँ पर इंडिया, यहाँ पर इंडिया का इंडिया का बॉर्डर है, ये बॉर्डर है, ये इधर इंडिया है और इधर पाकिस्तान है, तो अगर आप यहाँ पर खड़े हैं तो आप पाकिस्तान में भी जा सकते हैं और इंडिया में भी जा सकते हैं। ठीक इसी प्रकार ये दोनों इस बॉर्डर में है, मतलब ये दोनों है, ये इधर भी जा सकते हैं इधर भी, मतलब ये हार्ड एसिड का भी कार्य कर सकते हैं, सॉफ्ट एसिड का भी कार्य कर सकते हैं। तो हार्ड एसिड में आप ध्यान रखना हमेशा, देखिए सबसे पहला एग्जांपल है पीरियड वन का hydrogen, lithium, sodium, potassium. Second है beryllium, magnesium, calcium, scandium, lanthanum, titanium. देखिए यहाँ पर टाइटेनियम फोर प्लस बहुत अच्छा एग्जांपल है, ध्यान से देखो और कॉपी में नोट करते रहो। Titanium four plus, titanium plus, titanium four, देखिए यहाँ पर यहाँ पर भी टाइटेनियम है, यहाँ पर भी टाइटेनियम, ठीक है, लेकिन यहाँ पर फोर प्लस लिखने का मतलब है कि यहाँ पर इसमें से चार इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। अगर चार इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अपने आप बढ़ जाएगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा तो एटम का साइज घटेगा। और यहाँ पर देखिए सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन निकाला गया है जिसका जिससे जिसकी वजह से जो एटम का साइज है वो बड़ा है। और जब एटम का साइज बड़ा है तो वो सॉफ्ट एसिड का कार्य करेगा, अगर छोटा है तो वो हार्ड एसिड का कार्य करेगा। I hope यहाँ पर आप समझ गए होंगे। तो अब मैं डिस्कस करूंगा, यहाँ पर हमने hard acid and border line acid, soft acid के बारे में डिस्कस किया। अब मैं यहाँ पर एसिड की जगह बेस लिखना, यहाँ पर देखिए हार्ड बेस का डिस्कस करूंगा, बॉर्डर लाइन बेस का डिस्कस करूंगा and soft base soft base का डिस्कस करूंगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं हार्ड बेस के बारे में। और यदि आप अब भी एटम के साइज को लेकर परेशान हैं तो मैंने इसके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाया है जिसमें एटम के साइज के बारे में डिस्कस किया है दोस्तों, उसे जाकर आप देख सकते हैं और आप आसानी से समझ जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हार्ड बेस के बारे में। तो दोस्तों अब मैं डिस्कस करूंगा नेगेटिवली चार्जेड आयन या न्यूट्रल मॉलिक्यूल के बारे में। देखिए बेस के लुईस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग बेस क्या थे जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकें। तो न्यू एक नेगेटिवली चार्जेड आयन के पास इलेक्ट्रॉन होता है तो वो डोनेट कर सकते हैं, और न्यूट्रल मॉलिक्यूल भी ऐसे ऐसे न्यूट्रल मॉलिक्यूल जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकते हैं तो वो भी लुईस बेस का कार्य करेंगे। तो इन्हें दो भागों में डिवाइड कर दिया गया, हार्ड बेस तीन भागों में, hard base, border line base and soft base. Hard base में क्या क्या करेक्टर्स होने चाहिए? सबसे पहला स्मॉल आयन, स्मॉल जो आयंस का साइज है वो स्मॉल होना चाहिए, न्यूट्रल मॉलिक्यूल हो या आयंस हो उसका जो साइज है वो स्मॉल होना चाहिए। जैसे मैंने अभी अभी बताया था आपको एसिड के बारे में, ठीक वही कॉन्सेप्ट है यहाँ पर भी। उसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो हाई होनी चाहिए। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब tendency to attract the share paired electron is called electronegativity. Electronegativity वो होती है जो किसी भी एटम की एक प्रवृत्ति होती है इलेक्ट्रॉन को खींचने की या एक्सेप्ट करने की, ठीक। अब यहाँ पर देखिए लो पोलराइजेबिलिटी, साथ में उसकी जो थर्ड करेक्टर है वो लो पोलराइजेबिलिटी, जो उसके बाहरी इलेक्ट्रॉन है या ऑर्बिटल है उनकी जो ध्रुवण क्षमता है वो कम होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर सॉफ्ट बेस की बात करें तो सॉफ्ट बेस में बिग साइज होना चाहिए, जो साइज है आयंस का वो बड़ा होना चाहिए, और लो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत कम होनी चाहिए, और लो पोलराइजिंग पावर गलत, यहाँ पर हाई पोलराइजिंग पोलराइजेबिलिटी होनी चाहिए। देखिए यहाँ पर लो पोलराइजेबिलिटी, यहाँ पर हाई पोलराइजेबिलिटी, मतलब बाहरी जो इलेक्ट्रॉन है या ऑर्बिटल है उसकी जो पोलराइज होने की जो क्षमता है वो ज़्यादा होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने अब इसके कुछ एग्जाम्पल लिखकर दिखाता हूँ। बॉर्डर लाइन की बात करूँ तो ये दोनों, इन दोनों प्रॉपर्टीज को यहाँ पर ये एक तरह से आप समझ सकते हो कि ये हार्ड का भी काम कर, हार्ड बेस का भी काम कर सकते हैं और सॉफ्ट बेस का भी काम कर सकते हैं। जो बॉर्डर लाइन पर होते हैं ये दोनों का कार्य कर सकते हैं, इसलिए हमें तीन भागों में डिवाइड कर दिया गया है। तो इसके एग्जाम्पल आपको अभी लिख के बताते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना लुईस बेस का कार्य वही कर सकते हैं जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, चाहे वो न्यूट्रल मॉलिक्यूल हो चाहे वो नेगेटिवली चार्जेड आयन हो।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एग्जांपल लिख दिया है hard base and border line and soft base के बारे में, ठीक है। तो ये जान लो कि आखिर hard base and soft base का कार्य कौन कर सकता है। मैंने आपको पहले ही प्रॉपर्टी बता दी है कि स्मॉल साइज होना चाहिए, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होनी चाहिए। देखिए एन एच थ्री का स्मॉल साइज है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा हाई है, इसलिए इसे हार्ड बेस में रखा गया है। और सॉफ्ट बेस की बात करें तो सॉफ्ट बेस में यहाँ पर देखिए एच माइनस एक साइज बड़ा है। अब आप सोच रहे होंगे यार हाइड्रोजन का साइज तो बहुत छोटा होता है, लेकिन देखिए देखिए अगर आप किसी के बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक, अगर आप उसमें एक और इलेक्ट्रॉन डाल दोगे, जबकि उसके अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन में न्यूट्रल हो रहा है, तो अगर आप एक और इलेक्ट्रॉन डाल दोगे तो उसका साइज तो बड़ा हो जाएगा। यहाँ पर देखिए H minus लगा हुआ है, इसी तरह I minus लगा हुआ है, तो मतलब एक माइनस का मतलब है आपने इलेक्ट्रॉन इसके पास इलेक्ट्रॉन की उसके पास कमी नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन की जिसके पास कमी नहीं होगी उसका एटम का जो साइज है वो अपने आप बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने हार्ड बेस और बॉर्डर लाइन की बात करें तो बॉर्डर लाइन में ये दोनों कैटेगरी, तो इन दोनों की प्रॉपर्टीज आती है। देखिए ब्रोमीन माइनस ये हम ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके यहाँ पर हार्ड बेस का भी कार्य कर सकता है, सॉफ्ट बेस का भी कार्य कर सकता है। इसी प्रकार एन ए टू माइनस होता है। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के बारे में, जो कि हमारा H S A B principle है। H S A B principle, ठीक। अच्छा, आपके दिमाग में ये आ रहा होगा क्वेश्चन कि आखिर क्वेश्चन किस प्रकार से एग्जाम में इसके ऊपर आते हैं। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन आपके पास इस प्रकार से आ सकता है, जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि चूज हार्ड, मतलब चॉइस करो कि कौन सा हार्ड है कौन सा सॉफ्ट एसिड है। Choose hard and soft acid in following ions. In ions में से कौन सा हार्ड एसिड है और कौन सा सॉफ्ट एसिड है। एक बात तो क्लियर है कि है तो ये एसिड, लेकिन कौन सा हार्ड है और कौन सा सॉफ्ट है। देखिए इन सभी में से जिसका इसका स्मॉल साइज आपको लगता है कि सब, जिसका सबसे ज्यादा स्मॉल साइज है, जैसे लिथियम सॉफ्ट एसिड, सॉफ्ट का मतलब क्या होगा, हार्ड का मतलब कठोर, तो यहाँ पर लिथियम एक कठोर होगा,
मतलब मैं फोन काट के दोबारा
aluminium three plus small size है, F E three plus small size है, cobalt three plus small size है, calcium two plus small size है, एजी प्लस ना ना इस एजी प्लस का साइज जो है स्मॉल नहीं है, titanium four plus titanium four plus small size है, scandium three plus small size है, आयोडीन प्लस ना, ये इसका मतलब ये ये दोनों यहाँ पर सॉफ्ट एसिड में आएंगे, एजी प्लस। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपको साइज, जो साइज है किसी भी आयन का जो साइज है उसे देख करके आप soft acid and hard acid में डिफाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब उस प्रिंसिपल की बात कर लेते हैं, H A S A B H S A B principle. अब हम डिस्कस करने वाले हैं H S A B principle के बारे में।
देखिए दोस्तों, H S A B principle के according according to this principle hard acid prefer to bond to hard base and soft acid is prefer to combine with soft base. Thus A B complex A B is most stable when both A B are either are either hard or soft. देखिए A plus B, मतलब इसका सीधे सीधी से इसका कॉन्सेप्ट जो कहना है कि जिस प्रकार कोई लड़का पांच फुट का है तो वो चाहेगा कि लड़की भी, जो उसका जीवन साथी है लड़की, वो भी सोचेगा कि वो भी पांच फुट की हो। अगर यहाँ पर लड़का लंबा हुआ, लड़की छोटी हो गई, तो यहाँ पर इनकी जो जोड़ी है, इनका जो पेयर है वो बिगड़ जाएगा, तो ये कम लेस स्टेबल होगी, इनके बीच लड़ाइयाँ लड़ाइयाँ तो नहीं होगी, मेरा मतलब है कि कम स्टेबल फील करेंगे। अगर बराबर हाइट हुई इनकी तो ये ज़्यादा स्टेबल होगी, जोड़ी भी अच्छी होगी। ठीक ठीक उसी प्रकार से इस कॉन्सेप्ट के according, H A S B principle के अकॉर्डिंग, जो स्ट्रॉन्ग, मतलब यहाँ पर जो हार्ड बेस है, हार्ड बेस वो हमेशा हार्ड एसिड के साथ ही रिएक्शन करके अच्छा कंपाउंड, एक स्टेबल कंपाउंड बनाता है। समझ गए? देखिए इस इस कॉन्सेप्ट का जो मेन कॉन्सेप्ट, इस इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग क्या था कि जो हार्ड बेस है वो हार्ड एसिड के साथ संयोग करके स्टेबल कंपाउंड बनाता है। और बात करें हम सॉफ्ट एसिड की, सॉफ्ट एसिड सॉफ्ट बेस के साथ मिलकर के एक स्टेबल कॉन्सेप्ट, एक स्टेबल कंपाउंड बनाता है। तो इस कॉन्सेप्ट में सीधी सी यही कॉन्सेप्ट, मतलब सीधा सा यही बात जो साइंटिस्ट जो जो साइंटिस्ट है उन्होंने यही बात बताई है कि जो हार्ड बेस है वो हार्ड एसिड के साथ एक स्टेबल कंपाउंड बनाएगा और जो सॉफ्ट एसिड है वो सॉफ्ट बेस के साथ एक स्टेबल कंपाउंड बनाएगा। और इसका सीधा सा एग्जाम्पल ये है N A C L। जैसे देखिए सोडियम क्या है, सोडियम एक हार्ड एक हार्ड एसिड है, प्लस Cl minus क्या है, ये एक हार्ड बेस है। तो इनके बीच जो बॉन्ड बनेगा वो कैसा होगा, सोडियम क्लोराइड, एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, ये इसे आयनिक बॉन्ड भी बोलते हैं। मतलब इनकी जो स्टेबिलिटी है वो ज्यादा होगी, ये इसी के साथ कंफर्टेबल महसूस करेगा। ठीक, तो ये इस प्रकार से एग्जाम्पल था। I hope आप समझ गए होंगे। अब मैं डिस्कस करने वाला हूं इसके एप्लीकेशंस के बारे में, कि इसकी जो एप्लीकेशंस है वो क्या है। देखिए फ्रेंड्स, इसका सबसे पहला applications predictions of chemical reactions. Predictions of chemical reactions में देखिए, इस रिएक्शंस को ध्यान से देखो, इसमें जो सीजियम है वो सॉफ्ट एसिड है और जो फ्लोरीन है वो हार्ड बेस है। ठीक, इसमें लिथियम एक हार्ड हार्ड एसिड है और आयोडीन एक सॉफ्ट बेस है। तो इस रिएक्शंस में आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते हैं। कैसे, देखिए सॉफ्ट एसिड किसके साथ रिएक्शन करेगा, सॉफ्ट बेस के साथ। अरे भाई अभी अभी आपको समझाया था कि सॉफ्ट एसिड सॉफ्ट बेस के साथ रिएक्शन करना चाहेगा, यही तो यही तो उसका जो प्रिंसिपल था, H A S B principle के अकॉर्डिंग यही तो था कि सॉफ्ट एसिड सॉफ्ट बेस के साथ कंफर्टेबल फील करेगा या स्टेबल कंपाउंड बनाएगा, और हार्ड बेस हार्ड एसिड के साथ रिएक्शन करेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, जब ये इससे रिएक्शन करेगा तो सी एस और यहाँ से I, soft acid C S और सॉफ्ट बेस आई, ये कंपाउंड बना लेंगे, प्लस लिथियम और प्लस फ्लोरीन, ये hard hard base and hard acid आपस में रिएक्शन करके ये कंपाउंड बना लेंगे। तो इस प्रकार से हमने प्रेडिक्शंस ऑफ केमिकल रिएक्शंस पढ़ लिया है। नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट एप्लीकेशन जो है, अब मैं बात करूँ इसके सेकंड एप्लीकेशंस के बारे में, तो ये ये भी बताता है stability of complex having a same ligand. यदि किसी कॉम्प्लेक्स के पास सेम लिगेंड है तो उसकी स्टेबिलिटी के बारे में भी बताएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे बेस है, यहाँ पर बी कोई एटम है जिसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर है, तो ये अगर ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा और यहाँ पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके, तो इसकी स्टेबिलिटी के बारे में भी पता लग जाता है। सबसे इसका एग्जाम्पल देखिए, यदि दोनों में से एक, मान लो इन दोनों में से एक कठोर है, कठोर का मतलब हार्ड, और दूसरा मृदु, मृदु का मतलब सॉफ्ट हो, तो यहाँ पर जटिल यौगिक जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है वो स्थायी नहीं होगा, मतलब स्टेबल नहीं होना, या तो वो दोनों ही, या तो दोनों हार्ड होने चाहिए या दोनों सॉफ्ट होने चाहिए। ये सब मैं कहाँ से पढ़ा रहा हूँ, ये सब किताब में से ही पढ़ा रहा हूँ। बुक्स को पढ़िए, बुक्स में सब कुछ है। मैं इस इस लेक्चर को देखने के बाद अगर आप बुक में जाएंगे तो बुक में आसानी से सब कुछ समझ पाएंगे, क्योंकि मैंने जो भी कॉन्सेप्ट था वो आपका क्लियर करवा चुका हूँ। बस आपको क्या करना है कि आप बुक में जाना है और बुक में जितने भी एप्लीकेशन है सब कुछ पढ़ लो। ये देखो मैं बुक में से ही पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पर कॉपी में से देखकर ही पढ़ा रहा हूँ आपको। इसका एग्जाम्पल देखिए, अभी आपको कॉपी में से लिख कर दिखा रहा हूँ कि देखिए ए जी प्लस, ठीक, टू आई माइनस, ठीक, इन दोनों के बीच आपस में जब रिएक्शंस हुई तो इन्होंने बनाया A G I minus A G I two minus, ठीक। अब इसमें ये क्या, ये एक सॉफ्ट एसिड है, करेक्ट, और ये एक सॉफ्ट बेस है, soft acid soft base, reaction हुआ, एक स्टेबल कंपाउंड बना, क्लियर हो गया। सॉफ्ट एसिड सॉफ्ट, अगर यहाँ पर हार्ड एसिड होता और हार्ड बेस होता तो भी स्टेबल बनता, लेकिन अगर यहाँ पर सॉफ्ट एसिड और यहाँ पर सॉफ्ट हार्ड बेस होता तो स्टेबल नहीं बनता। तो यहाँ पर यहाँ पर किसी भी कंपाउंड, किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की स्टेबिलिटी के बारे में डिस्कस है। तो फ्रेंड्स बुक में जाकर के देखिए, बुक में सब कुछ मिलता है, बस बुक ये है जो समझा नहीं सकती क्योंकि बुकें बोलती नहीं है, इसलिए टीचर बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स अगर मैं इस प्रिंसिपल के लिमिटेशंस की बात करूं अगर हम इसके लिमिटेशंस की बात करें तो लिमिटेशन में देखिए, इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग अगर hard base plus hard acid हो तो एक स्टेबल कंपाउंड बनता है, करेक्ट। लेकिन कुछ रिएक्शंस ऐसी आती हैं जिसमें हार्ड बेस हो और सॉफ्ट एसिड हो तो भी कंपाउंड स्टेबल बनता है। आगे एक्सेप्शंस, इस इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ये था, लेकिन यहाँ पर तो यहाँ पर इसकी जो लिमिटेशंस है वो यहाँ पर गलत दी गई है। इसकी यही लिमिटेशंस है कि मतलब कि इसमें ज़्यादा कोई उलझ उलझ झोल नहीं है। यहाँ पर देखिए जो हार्ड हार्ड बेस है और सॉफ्ट एसिड है यहाँ पर स्टेबल बन रहा है, जबकि इनका क्या इनका कहना था कि हार्ड बेस और हार्ड एसिड मिलकर के स्टेबल कंपाउंड बना सकते हैं, but on the other hand यहाँ पर हार्ड बेस और सॉफ्ट एसिड भी एक स्टेबल कंपाउंड बनाते हैं। तो इनका ये जो थ्योरी है एक तरह से यहाँ पर गलत साबित हुई है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है मुझे आप यहाँ पर मैंने आपको बहुत सारा जो कॉन्सेप्ट है आपके दिमाग का वो क्लियर करा दिया होगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सभी वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। Thank you thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।